हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr. Ruchi Agarwal. मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे psoriasis और उसके homoeopathic treatment के बारे में। Psoriasis या छाल रोग एक ना फैलने वाली Skin रिलेटेड स्थिति होती है जो त्वचा, नाखूनों और जोड़ों को प्रभावित करती है। इसका एग्जैक्ट कॉज अभी तक नहीं पता चल पाया है। इसे एक auto-immune disorder के रूप में समझा जाता है। Psoriasis वाले व्यक्तियों के शरीर में immune system over active हो जाता है और शरीर की स्वस्थ कोशिकाओं पर हमला करता है, जिससे कोशिकाओं का उत्पादन सामान्य से कहीं अधिक तेज़ी से होने लगता है। त्वचा की सतह पर लाल मोटे पपड़ीदार धब्बों के रूप में कोशिकाओं के ढेर बन जाते हैं। ये पपड़ीदार धब्बे अलग-अलग आकार के हो सकते हैं और इनमें खुजली होती है। यदि इनका उपचार ना किया जाए तो इनमें चुभने वाली जलन और दर्द हो सकता है। Stress, obesity, alcohol, smoking, skin trauma, cold weather and infection कुछ वेल नोन ट्रिगरिंग फैक्टर हैं psoriasis के। ये psoriasis को ट्रिगर करने के साथ-साथ existing psoriasis को बढ़ाने में भी मदद करते हैं। ये समस्या शरीर की त्वचा के विभिन्न हिस्सों को प्रभावित कर सकती है, लेकिन आमतौर पर घुटनों, कोहनी, पीठ के नीचे हिस्से और शरीर की त्वचा पर देखी जाती है। एक सामान्य धारणा है कि psoriasis का उपचार संभव नहीं है। Psoriasis जैसे त्वचा रोगों के नियंत्रण के लिए होम्योपैथिक उपचार बहुत उपयोगी है। Homeopathic medicines पूरी तरह से natural हैं, इसीलिए कोई साइड इफ़ेक्ट्स कॉज नहीं करती। Homeopathic medicines अधिक सक्रिय immune system को मॉडरेट करके वर्क करती हैं। इनका इनिशियल एम पपड़ीदार धब्बों में Itching और बर्निंग सेंसेशन को कम करना होता है। फिर धीरे-धीरे करंट पैच की हीलिंग के साथ-साथ ये उसके फर्दर स्प्रेड को भी रोकती हैं और पूरी तरह से इस बीमारी को ठीक करने में मदद करती हैं। Psoriasis के लिए उपयोग की जाने वाली मुख्य homoeopathic medicines हैं Arsenic Album. ये मेडिसिन तब इंडिकेट करती है जब त्वचा पर सूखे, रफ और सिल्वर कलर के स्केल्स प्रेजेंट हों। Graphites मेडिसिन इंडिकेट करती है जब Skin बहुत ज़्यादा ड्राई हो और उसमें डीप क्रैक्स पड़ गए हों। इरप्शंस में बहुत ज़्यादा Itching और बर्निंग हो तो Sulphur मेडिसिन इंडिकेट करती है। अगर ये कंडीशन cold weather में इंक्रीज़ हो रही है तो सोराइनम मेडिसिन इंडिकेट करती है। हालांकि homoeopathic medicines सुरक्षित और प्रभावी हैं, लेकिन किसी भी थेरेपी की शुरुआत करने से पहले एक अनुभवी और कुशल होम्योपैथिक डॉक्टर से जांच कराएं।
डॉक्टर अपने क्लिनिकल लक्षणों के आधार पर बेहतर थेरेपी का सुझाव देंगे। इसके अलावा वो प्रभावी और सुरक्षित उपचार के लिए आहार और जीवन शैली में बदलाव के बारे में भी बताएंगे जिन्हें दिनचर्या में शामिल किया जाना चाहिए। होम्योपैथी में psoriasis की ट्रीटमेंट के लिए कुछ बदलाव जीवन शैली में ज़रूरी हैं ताकि रोज़मर्रा की आदतों को उपचार में हस्तक्षेप करने से रोका जा सके। अपने भोजन में उपयुक्त पौष्टिक आहार को शामिल करें, माइल्ड सोप यूज़ करें, Dry Skin पे कोकोनट ऑयल अप्लाई करें, साफ सफाई पे ध्यान दें, शारीरिक रूप से सक्रिय जीवन शैली का पालन करें और अपनी दिनचर्या में वॉकिंग और चलने जैसी गतिविधियों को शामिल करें। कम सन एक्सपोजर से psoriasis की हीलिंग में हेल्प होती है, लेकिन ज़्यादा समय सन में रहने से ये कंडीशन वर्स हो सकती है, इसलिए धूप में ज़्यादा समय तक ना रहें। गर्म पानी से नहाना अवॉइड करें। कॉफ़ी और स्ट्रॉन्ग स्मेल वाले लिक्विड्स का सेवन ना करें। स्मोकिंग और अल्कोहल का सेवन भी ना करें। मसालेदार खाना ना खाएं। बहुत अधिक क्रोध या दुख या किसी भी तरह की अन्य भावना से बचें जो शारीरिक या मानसिक पीड़ा का कारण बन सकती है। Psoriasis को पूरी तरह से ठीक करने के लिए समय और धैर्य दोनों की ही आवश्यकता होती है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आप सबके लिए यूज़फुल है। इसे ज़्यादा से ज़्यादा share करें और और अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।